हेलो फ्रेंड्स, आशा है आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। Life Is Precious. मैं मंजू त्यागी आज लेकर आई हूँ आपके लिए बुद्ध पूर्णिमा पर भगवान बुद्ध के बारे में विस्तृत जानकारी का वीडियो। उनके अनमोल विचार जीवन में उतारने योग्य हैं। हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर भगवान बुद्ध के दार्शनिक विचारों की वर्तमान में प्रासंगिकता को उजागर किया। इससे पूर्व उपराष्ट्रपति ने वियतनाम में संयुक्त राष्ट्र संघ वैसाख दिवस के अवसर पर भी बौद्ध धर्म के गुणों पर प्रकाश डाला था। वैसाख का महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि यह भगवान बुद्ध के जन्म, ज्ञान और परिनिर्वाण का प्रतीक है। दुनिया को अपने विचारों से नया मार्ग, मध्यम मार्ग दिखाने वाले महात्मा बुद्ध भारत के एक महान दार्शनिक, समाज सुधारक और बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। राज परिवार में जन्मे महात्मा बुद्ध का जन्म नेपाल की तराइयों में स्थित Lumbini में पाँच में ईसा पूर्व में हुआ था। अपने जीवन के एक चरण में उन्होंने मानव जीवन के दुखों को देखा, जैसे रोग, वृद्धावस्था एवं मृत्यु। इसके पश्चात वे 29 वर्ष की अवस्था में सांसारिक जीवन को त्याग कर सत्य की खोज में निकल पड़े। उन्होंने Bodhgaya में एक पीपल वृक्ष के नीचे ध्यान करते हुए आत्मबोध प्राप्त किया। तब से लेकर 80 वर्ष की अवस्था में अपनी मृत्यु तक उन्होंने अपना संपूर्ण जीवन यात्रा करते हुए लोगों को जीवन चक्र से छुटकारा पाने की राह दिखाते हुए बिताया। उनकी मृत्यु के पश्चात उनके शिष्यों ने राजगृह में एक परिषद का आह्वान किया। वहां बौद्ध धर्म की मुख्य शिक्षाओं को संहिताबद्ध किया गया। इन शिक्षाओं को पिटकों के रूप में समानुक्रमित करने के लिए चार बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया, जिसके पश्चात तीन मुख्य पिटक बने। विनय पिटक, जिसमें बौद्ध मतावलंबियों के लिए व्यवस्था के नियम थे, सुत्त पिटक, जिसमें बुद्ध के उपदेश और सिद्धांत थे, तथा धम्म पिटक, जिसमें बौद्ध दर्शन था, जिन्हें संयुक्त रूप से त्रिपिटक कहा जाता है। इस सब को पाली भाषा में लिखा गया है। राजा कनिष्क के शासनकाल में भगवान बुद्ध के सिद्धांतों पर आधारित बौद्ध धर्म दो संप्रदायों हीनयान और महायान में बट गया था। बुद्ध के सिद्धांतों पर आधारित बौद्ध धर्म को प्रारंभिक रूप में प्रसारित करने का कार्य बुद्ध के अनुयायियों ने किया था, जिसे कई शासकों द्वारा प्रश्रय प्रदान किया गया। आज बौद्ध धर्म Sri Lanka, Myanmar, Laos, Cambodia, Thailand और चीन का प्रमुख धर्म है। वर्तमान समय में भी भगवान बुद्ध के विचार प्रासंगिक हैं। महात्मा बुद्ध भारतीय विरासत की एक महान विभूति हैं। उन्होंने संपूर्ण मानव सभ्यता को एक नई राह दिखाई। उनके विचार उनकी मृत्यु के लगभग 2500 वर्ष के पश्चात आज भी हमारे समाज के लिए प्रासंगिक बने हुए हैं। भगवान बुद्ध का सबसे महत्वपूर्ण विचार है आत्म दीपो भव, अर्थात अपना दीपक स्वयं बने। इस विचार का मूल यह है कि व्यक्ति को अपने जीवन में किसी भी नैतिक अनैतिक प्रश्न का फैसला स्वयं करना चाहिए। वर्तमान समय में बुद्ध के इस विचार का महत्व बढ़ जाता है। दरअसल आज व्यक्ति अपने घर, ऑफिस, कॉलेज आदि जगहों पर अपने जीवन के महत्वपूर्ण फैसलों को स्वयं न लेकर दूसरों की सलाह पर लेता है, अतः यह वस्तु बन जाता है। बुद्ध का सिद्धांत व्यक्ति को व्यक्ति बनने पर बल देता है, न कि वस्तु बनने पर। भगवान बुद्ध के नैतिक दृष्टिकोण का दूसरा प्रमुख विचार मध्यम मार्ग के नाम से जाना जाता है। उनका मध्यम मार्ग सिद्धांत आज भी उतना ही प्रासंगिक है जितना बुद्ध के समय में था। उनके इस विचार की पुष्टि के लिए उनका ही एक कथन आपके सामने रखती हूँ कि वीणा के तार को उतना नहीं खींचना चाहिए कि वह टूट ही जाए, या फिर उतना भी उसे ढीला नहीं छोड़ा जाना चाहिए कि उससे स्वर ही ना निकल सके। उन, उनका मध्यम मार्ग का सिद्धांत रूढ़िवादिता को नकारते हुए तार्किकता पर बल देता है। दरअसल आज दुनिया में तमाम तरह के झगड़े हैं, जैसे सांप्रदायिकता, आतंकवाद, नक्सलवाद, नस्लवाद तथा जातिवाद आदि। इन सारे झगड़ों के मूल में बुनियादी दार्शनिक समस्या यही है कि कोई भी व्यक्ति, देश या संस्था अपने दृष्टिकोण से पीछे हटने को तैयार नहीं है। इस दृष्टि से इस्लामिक स्टेट जैसे अतिवादी समूह हो या मॉब लिंचिंग विचारधारा के कट्टर रूप में स्वीकार करने वाला कोई समूह हो या अन्य समूह, सभी के साथ मूल समस्या नजरिए की ही है। महात्मा बुद्ध के मध्यम मार्ग सिद्धांत को स्वीकार करते ही हमारा नैतिक दृष्टिकोण बेहतर हो जाता है। हम यह मानने लगते हैं कि कोई भी चीज़ का अति होना घातक होता है। यह विचार हमें विभिन्न दृष्टिकोणों के मेल मिलाप तथा आम सहमति प्राप्त करने की ओर ले जाता है। आज अगर दो विरोधी समूहों के बीच सार्थक संवाद हो तो धार्मिक सहिष्णुता और सर्वधर्म समभाव सिर्फ कहने भर की बातें नहीं रहेंगी, बल्कि दुनिया का सच बन जाएंगी। महात्मा बुद्ध का यह विचार कि दुखों का मूल कारण इच्छाएं हैं, आज के उपभोक्तावादी समाज के लिए प्रासंगिक प्रतीत होता है। दरअसल प्रत्येक इच्छाओं की संतुष्टि के लिए प्राकृतिक या सामाजिक संसाधनों की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे में अगर सभी व्यक्तियों के भीतर इच्छाओं की प्रबलता बढ़ जाए तो प्राकृतिक संसाधन नष्ट होने लगेंगे, साथ ही सामाजिक संबंधों में तनाव उत्पन्न हो जाएंगे। ऐसे में अपनी इच्छाओं को नियंत्रित करना समाज और नैतिकता के लिए अनिवार्य हो जाता है। इस बात की पुष्टि हाल ही में Earth over shoot Day की रिपोर्ट से होती है, जिससे यह पता चलता है कि जो संसाधन साल भर चलना चाहिए था वह आठ महीने में खत्म हो गया।
बुद्ध के विचारों का आज के संदर्भ में प्रेरणादायी पक्ष यह भी है कि वे सद्गुणों के विकास पर अत्यधिक बल देते थे। उन्होंने अपने अनुयायियों को जो आचरण संहिता बताई, उसमें कष्टों को सहने की ताकत और अनुशासित जीवन को अत्यधिक महत्व दिया गया था। उदाहरण के लिए उन्होंने अहंकार को बहुत बड़ा अवगुण माना और सलाह दी कि जिन लोगों के अंदर मैं की भावना बहुत अधिक होती है, वे अक्सर बाकी लोगों को अपने साथ लेकर नहीं चल पाते। उन्हें प्राय हर व्यक्ति में अपना प्रतिस्पर्धी और शत्रु ही नजर आता है, दोस्त या शुभचिंतक नहीं। आज अहम की भावना के चलते व्यक्तिगत संबंध खराब हो रहे हैं, परिवार में बिखराव आ रहा है, आपसी संघर्ष बढ़ रहे हैं। ऐसे में यह सिद्धांत दूसरों को समझने में सहायक हो सकता है। महात्मा बुद्ध ईश्वर, जो कि धर्म का केंद्रीय बिंदु हैं, को नकारते हुए भी बौद्ध धर्म को इतने व्यापक स्तर पर स्थापित करने में सफल हो रहे हैं, जो उनकी प्रासंगिकता को बताता है। गौतम बुद्ध का कर्मवादी सिद्धांत भी वर्तमान विश्व में काफ़ी महत्व रखता है। दरअसल आज व्यक्ति भाग्यवाद तथा तरह-तरह के आडंबरों एवं कर्मकांड में जकड़ता जा रहा है। ऐसे में कर्मवादी सिद्धांत उन्हें मानव कल्याण से जोड़कर समाज को तार्किक बनाने में कारगर साबित हो सकता है। महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं की उपयोगिता आज के परिप्रेक्ष्य में बढ़ जाती है। उनकी शिक्षा नैतिकता, करुणा और संवेदनशीलता को बढ़ाने में सहायक हो सकती है, जिसके माध्यम से शांति और सतत विकास पर आधारित एवं संघर्ष मुक्त विश्व व्यवस्था को सुनिश्चित किया जा सकता है। दरअसल आज स्कूल कॉलेज में शिक्षा का उद्देश्य अच्छी व्यवस्था व भौतिकवादी समाज में अधिक से अधिक संसाधनों पर कब्जा प्राप्त करना रह गया है। ऐसे में व्यक्ति मानवतावादी सिद्धांतों से दूर होता जा रहा है, जहां संवेदना का स्तर शून्य हो गया है। बच्चों पर आज उच्च अंक लाने का दबाव डाला जा रहा है, ना कि इस बात का कि वे शिक्षा प्राप्त कर नैतिक व्यक्ति बने। आज घृणा की विचारधाराएं बढ़ती चली जा रही हैं। ऐसे में बुद्ध का विचार शांति से बढ़कर कोई आनंद नहीं है, ज़्यादा प्रासंगिक हो जाता है। जिस सिद्धांत के लिए महात्मा बुद्ध के विचारों की प्रामाणिकता विश्व में बढ़ जाती है, यह है अहिंसा। अहिंसा के विचारों की बात महात्मा बुद्ध के समकालीन महावीर स्वामी द्वारा भी की गई थी। महात्मा बुद्ध का अहिंसा का विचार सभी प्राणी मात्र के लिए था। आज विश्व में जहां एक तरफ पशुओं के विरुद्ध हिंसा के नए-नए तरीके खोजे जा रहे हैं, वहीं पशुओं के साथ अच्छा आचरण करने को लेकर पेटा जैसी संस्थाएं विश्वव्यापी आंदोलन चला रही हैं। बुद्ध का Ashtangik marg का सिद्धांत आज के भौतिकवादी समाज में ज़्यादा प्रासंगिक हो जाता है। उदाहरण के लिए उनका सम्यक जीविका का विचार इस बात पर बल देता है कि समाज के सभी व्यक्तियों को जीविका मिले, जिससे आज के समाज की बेरोजगारी जैसी बढ़ी हुई समस्या का समाधान हो सके। बुद्ध का मानव के कल्याण के लिए अंतःशुद्धि का सिद्धांत भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। यह सिद्धांत व्यक्ति को अंदर से नैतिक होने पर बल देता है। आज जिस तरह व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं से अधिक संपदा एकत्र करने के लिए संघर्षशील है, वह कहीं ना कहीं एक बड़े वर्ग को प्रभावित कर रहा है। हाल ही में रिपोर्ट में पाया गया कि कुल संसाधनों का एक बड़ा भाग कुछ व्यक्तियों के हाथ में केंद्रित होकर रह गया है। ऐसे में अगर बुद्ध का यह विचार सही तरीके से स्थापित हो जाए तो कोई भी उद्यमी अपने कर्मचारियों का हक नहीं मारेगा, कोई अमीर किसी गरीब को नुकसान नहीं पहुंचाएगा और अर्थव्यवस्था में तनाव की जगह सद्भाव को प्राथमिक स्थान मिलेगा। बुद्ध की नीति की एक अन्य प्रेरणादायी बात यह है कि इसमें परिवर्तनों के प्रति बेहद सकारात्मक रुख दिखाई पड़ता है। बुद्ध का प्रसिद्ध कथन है कि हम एक नदी में दो बार नहीं नहा सकते, क्योंकि दूसरी बार नहाने के समय ना तो वह जल रहेगा और ना ही वह नहाने वाला, क्योंकि तब तक जल की धारा काफ़ी आगे बढ़ चुकी होगी और नहाने वाले के शरीर में सूक्ष्म स्तर पर असंख्य परिवर्तन आ चुके होंगे। बुद्ध का यह विचार हमें रूढ़िवादी होने से बचाता है। आज के समय के अधिकांश संकटों की जड़ इसी बात में छिपी है कि लोग समय के अनुसार खुद को बदल नहीं पाते। अगर हम बुद्ध की इस बात को समझ लें कि परिवर्तन ही सत्य है, तो शायद वो यथास्थितिवादी होने से बच सकें। इस विचार से जातिवाद, संप्रदायवाद, नस्लवाद आदि भी समाप्त हो जाएंगे। आइए महात्मा बुद्ध के विचारों की सीमाओं पर भी चर्चा करते हैं। किसी महान नैतिक विचारक की तरह महात्मा बुद्ध के विचार भी आलोचना रहित नहीं हैं। हालांकि इन विचारों की समीक्षा करते समय हमें यह समझना होगा कि उस समय में वैसे हालात मौजूद नहीं थे जैसे कि आज हैं। महात्मा बुद्ध का यह सिद्धांत कि संपूर्ण जीवन दुखमय है और जगत को समझने के लिए हर अनुभव को दुखद अनुभव के रूप में देखने की ज़रूरत है, इससे बचने का एकमात्र उपाय सुखों की लालसा को छोड़ देना है, तार्किक नहीं जान पड़ता। अगर भगवान बुद्ध के इस विचार की समीक्षा की जाए तो पता चलता है कि इस बिंदु पर वो एक तरफा नजर आते हैं, जबकि जीवन को ना तो सिर्फ दुखमय कहा जा सकता है और ना ही सिर्फ सुखमय। सत्य तो यह है कि सुखों की अभिलाषा ही वे प्रेरणाएं हैं जो व्यक्ति को जीवन के प्रति उत्साहित करती हैं। महात्मा बुद्ध के द्वारा जिस निर्वाण की चर्चा की जाती है वह भी एक अर्थ में सुख की ही खोज है। ऐसे में इस सिद्धांत को यदि कोई व्यक्ति स्वीकार करे तो यह संभव है कि वह निराशावादी प्रवृत्ति का हो जाए।
भगवान बुद्ध के विचारों में एक अन्य महत्वपूर्ण खामी नारियों के अधिकारों के संदर्भ में दिखाई देती है, जैसे महिलाओं को शुरुआत में संघ में प्रवेश नहीं देना। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने अपने शिष्य आनंद से कहा था कि अगर संघ में महिलाओं का प्रवेश न होता तो यह धर्म एक हज़ार वर्ष तक चलता, पर अब यह 500 वर्ष तक ही चल पाएगा। जबकि वर्तमान में हम देखते हैं कि महिलाएँ हर क्षेत्र में पुरुषों के कंधे से कंधा मिलाकर चलने में सक्षम हैं। अंत में अनेक सीमाओं के बावजूद निष्कर्षतः कहा जा सकता है कि यदि हम बुद्ध के विचारों को वर्तमान परिप्रेक्ष्य में स्वीकार करें तो हमारे जीवन और समाज की अनेक समस्याओं का एक समुचित हल निकाला जा सकता है। साथ ही मानव सभ्यता सकारात्मक सुधारों के साथ साथ एक सही दिशा में अग्रसर हो सकती है। Thank you so much for watching the video. Please like, share and subscribe. See you soon with a new video.